Good morning students, class 12th के केमिस्ट्री में चैप्टर नंबर 2 solution यानी कि विलयन के बारे में हम लोग देखेंगे। इसके पहले वाले वीडियो में दोस्तों हम लोग विलयन का अनुसांख्यिक गुण का पहला टॉपिक बाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन और बाष्प दाब के आपेक्षिक अवनमन से संबंधित राउल्ट का नियम उसको देखे थे। अगर आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप जाकर बाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन और उससे संबंधित राउल्ट के नियम को देख सकते हैं। दोस्तों आज हम लोग विलयन के अनुसांख्यिक गुणधर्म का दूसरा टॉपिक देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। ये टॉपिक आपके 12th board exam में बहुत बार पूछा गया है, क्वथनांक का उन्नयन। क्वथनांक का उन्नयन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, इसलिए आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखें और इस टॉपिक को आप अपने कॉपी पर भी नोट करते जाइए। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो क्वथनांक का उन्नयन का मतलब क्या होता है दोस्तों? देखिए, जैसे मान लीजिए कि यहाँ शुद्ध विलायक के अणु हैं, चलिए ये शुद्ध विलायक के अणु है, मान लीजिए ये जल के अणु है, तो इसका जो क्वथनांक होता है दोस्तों, जल का क्वथनांक हम लोग जानते हैं कि वो 100 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। तो इसको हम लोग मान लेते हैं TS, शुद्ध विलायक का क्वथनांक। अब इसमें जब हम कुछ विलेय के अणु को लेकर आएंगे, कुछ विलेय के अणु को लेकर के आएंगे, चलिए ये विलेय का अणु हो गया, अब ये विलयन बन चुका है। मान लीजिए कि ये विलेय हम 1 ग्राम या 10 ग्राम NaCl इसमें डालते हैं। तो अब ज़रा देखिए, पहले ये केवल जल था तो इसका क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस था। अब इसमें कुछ विलेय की मात्रा हम लोग घुला दिए हैं, मान लीजिए 10 ग्राम चीनी घोल दिए हैं, तो अब इसका क्वथनांक क्या हो जाएगा? अब इसका क्वथनांक बदल जाएगा, इसका क्वथनांक अब बढ़ जाएगा। मान लीजिए अब इसका क्वथनांक हो गया 101 डिग्री सेल्सियस, तो इसको हम लोग लिखा करेंगे TS, और इसको लिखा करेंगे T0, ठीक है। जो शुद्ध विलायक का क्वथनांक है 100 डिग्री सेल्सियस, इसको लिखा करेंगे T0, और जो विलेय डालने के बाद इसका क्वथनांक बढ़ गया है उसको हम लिखेंगे TS, ठीक है। यानी कि जब हम शुद्ध विलायक में किसी विलेय को घुलाते हैं तो उसका क्वथनांक बढ़ जाता है, और जितना क्वथनांक बढ़ता है उसी को हम बोलते हैं क्वथनांक का उन्नयन। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि क्वथनांक जो है वो 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ चुका है, तो 1 डिग्री सेल्सियस जो है वही क्वथनांक का उन्नयन होगा। देखिए पहले जो है शुद्ध विलायक का क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस था, जब हम इसमें विलेय की मात्रा को मिला देते हैं तब इसका क्वथनांक 101 डिग्री सेंटीग्रेड हो चुका है, यानी कि क्वथनांक कितना बढ़ चुका है, तो पहले से 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ चुका है। तो वही जो 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ा है उसी को हम क्या बोलेंगे, क्वथनांक का उन्नयन बोलेंगे। तो इसका परिभाषा हम यहाँ पर नोट कर सकते हैं, जब किसी विलायक में विलेय की कुछ मात्रा घुलाई जाती है तो उसके क्वथनांक में वृद्धि हो जाती है, जिसे क्वथनांक का उन्नयन कहा जाता है। तो ये क्वथनांक के उन्नयन का परिभाषा हो गया। अब हम लोग देखेंगे कि क्वथनांक का उन्नयन निकालते कैसे। जैसे यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि क्वथनांक का उन्नयन 1 डिग्री सेल्सियस हुआ, तो 1 डिग्री सेल्सियस कैसे हुआ? जो विलयन का क्वथनांक है TS, उसमें हम शुद्ध विलायक का क्वथनांक को घटा देंगे तो हमको क्या मिल जाएगा? क्वथनांक का उन्नयन, यानी कि क्वथनांक में कितना वृद्धि हुआ है। तो हम इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, अर्थात विलयन का क्वथनांक, इसको हम लोग TS माने हैं, तथा शुद्ध विलायक का क्वथनांक, इसको हम लोग T0 ले लेंगे, के अंतर को क्वथनांक का उन्नयन कहा जाता है। यानी हम यहाँ पर लिख सकते हैं क्वथनांक का उन्नयन बराबर विलयन का क्वथनांक माइनस विलायक का क्वथनांक। यानी अगर इसको सिंबल में लिखिएगा तो क्वथनांक के उन्नयन को हम लोग सूचित करेंगे डेल्टा TB से, और ये आ जाएगा, देखिए विलयन का क्वथनांक हम लोग लिए हैं TS और माइनस करेंगे T0, तो ये हो गया विलयन के क्वथनांक का formula TB equal to TS minus T0।
तो दोस्तों ये हो गया क्वथनांक का उन्नयन। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे क्वथनांक के उन्नयन से संबंधित राउल्ट का नियम। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, वो 5 नंबर के क्वेश्चन में यानी लॉन्ग क्वेश्चन में आपको पूछा जाएगा क्वथनांक के उन्नयन से संबंधित राउल्ट का नियम। ये क्वथनांक का उन्नयन जो है ये शॉर्ट में पूछा जाएगा 2 मार्क्स के लिए। तो ये हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में क्वथनांक का उन्नयन से संबंधित राउल्ट का नियम जरूर देखिएगा।